नमस्कार, मेरा नाम है शिवम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. आज हम लोग योग विषय पे बात करने वाले हैं। योग की परिभाषाओं को बहुत क्विकली जानेंगे कि आखिर योग की परिभाषाएं भिन्न भिन्न धर्मशास्त्रों एवं किताबों में किस प्रकार से उल्लेखित है। मैं यहाँ उन परिभाषाओं को नहीं बताऊंगा जिन परिभाषाओं को सामान्यतया हम लोग आ, किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कही गई परिभाषा के तौर पर देखते हैं। मैं उन परिभाषाओं का उल्लेख करूंगा जो खासकर हमारे उपनिषदों, वेदों, पुराणों इत्यादि में या अन्य दर्शनों में जो दी गई है। तो आइए सर्वप्रथम मैं आपके समक्ष एक स्लाइड शेयर करता हूं। इस स्लाइड के माध्यम से आपको समझना थोड़ा आसान हो जाएगा। Meaning and definition of yoga में जब हम बात करते हैं कि <clears throat> योग शब्द है क्या और उसकी महानता क्या है, किस तरीके से योग शब्द को जाना जाता है, तो बेसिकली अगर देखा जाए तो योग शब्द जो है वो दो शब्दों का, दो अक्षरों का मेल है, यो और ग। परंतु वास्तविकता में जो संस्कृत भाषा शैली है वो इसका बहुत बड़ा विवेचन करती है, क्योंकि यौगिक जो शब्द, जो योग शब्द है, ये हिंदी भाषा या हिंदी भाषा में जिस प्रकार से उल्लेखित है उसके बजाय संस्कृत भाषा में अधिकतर प्रयोग में लाया गया है और संस्कृत भाषा का शब्द है। जैसे जितने भी शब्द हम यूज करते हैं वो किसी ना किसी शब्द शैली या किसी ना किसी भाषा शैली का शब्द होता है। जैसे कई बार हम फारसी या ईरानियन या अन्य भाषाओं का प्रयोग करते हैं या आंग्ल भाषा का प्रयोग करते हैं। ठीक उसी प्रकार यदि योग शब्द देखा जाए तो योग शब्द सीधे तौर से संबंधित है आपके संस्कृत भाषा शैली से। अगर व्याकरण के तौर पे यदि देखा जाए तो व्याकरणार्थ इसका सीधा सीधा है युज समाधो, युज संयमने। दो तीन इसमें बेसिकली कॉन्सेप्ट आता है, युज समाधो, युज संयमने, जिसका प्रमुख पार्ट है। अब जब युज समाधो की बात आती है तो इसमें दिवादिगणी जो कॉन्सेप्ट है, पाणिनि व्याकरण का एक कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट के अनुसार किसी भी अर्थ के दो या तीन हिस्से हो सकते हैं। एक ही धातु जो होती है, धातु का मतलब जिससे शब्द बन रहा है, या जैसे मान लीजिए किसी धातु में यदि कोई प्रत्यय लग जाए या उपसर्ग लग जाए तो वो अर्थ का अनर्थ भी कर देता है और अर्थ के स्वरूप को बहुत व्यापक कर देता है। तो जब हम योग शब्द देखते हैं तो यो और ज दो चीजें, यो और ग दो चीजें मिलती हैं। बेसिकली इसका जो, इसकी जो धातु है वो है युज। तो युज समाधो जो है वो दिवादिगणी कॉन्सेप्ट के अनुसार है। दिवादिगणी युज धातु का अर्थ होता है समाधि। तो योग का एक अर्थ तो सीधे तौर पे समाधि से संबंधित हो गया, यानी कि ऐसी ऐसी शैली जिसमें समाधि या समाधि से संबंधित विषयों का उल्लेख किया जाए वो योग के परिभाषा के तौर पे जानी जाती है या योग से संबंधित मानी जाती है। आप पतंजलि की किताब को देखेंगे तो पतंजलि का एक पूरा पूरा सेक्शन ही जो है वो चार सेक्शंस में से एक सेक्शन ही समाधिवाद के तौर पे स्थापित है और बाकी जितने भी सेक्शंस हैं वो इसको कहीं ना कहीं प्रमोट करते हैं, कोशिश करते हैं कि समाधि तक चीजों को लेके जाया जाए। और मंत्र योग के भी अगर आप सोलह कॉन्सेप्ट को देखेंगे, मंत्र योग का भी सोलह कॉन्सेप्ट है, वो भी अंत तक ध्यान और समाधि पे पहुंचाता है। हठ योग का भी कॉन्सेप्ट जो है वो अंत तक समाधि पे पहुंचाता है। राजयोग, अष्टांग योग, लय योग, जितने भी योग हैं, इन समस्त योग का अंतिम पाद है वो है समाधि। तो कहीं ना कहीं दिवादिगणी कॉन्सेप्ट जो है योग का वो अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है और इस शैली के आधार पर हम लोग योग के एक हिस्से का अध्ययन करते हैं।
अब आती बात दिवादिगढ़ी के अलावा रुधादिगढ़ी का। रुधादिगढ़ी और चुरादिगढ़ी, ये दो अलग अलग कॉन्सेप्ट अगेन है। इसका हुआ युजिर योगे, ये वाली परिभाषा ही हमें बताती है कि दो चीजों का मिलना योग है, जिसमें हम आत्मा या परमात्मा के कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं। तो यदि आपसे कोई पूछे कि आखिर ये चुरादिगढ़ी है, दिवा दिवादिगढ़ी और रुधादिगढ़ी का कॉन्सेप्ट क्या है, तो दिवादिगढ़ी जो है वो समाधि से संबंधित है। योग युज समाधो जो शब्द है वो दिवादिगढ़ी कॉन्सेप्ट के तहत आता है, रुधादिगढ़ी के तहत जोड़ने का कॉन्सेप्ट आता है। यानी एक योग शब्द एक, उसकी परिभाषा है। अभी तक मैंने आपको दो अर्थों में समझा दी है। योग का अर्थ समझना बड़ा जरूरी है, क्यों? क्योंकि धातु को अगर आप नहीं समझेंगे किस धातु से शब्द बन के आ रहा है, तो तब तक आप योग की परिभाषा पूरी तरीके से नहीं दे पाएंगे। अब आपको तीन ग्राउंड मिल जाएगा, तीन ग्राउंड के आधार पे आप अपनी परिभाषा को परिभाषित कर सकते हैं और यही परिभाषाएं सामान्य तौर पे काम में लाई जाती हैं। जैसे कई बार हम कह देते हैं कि कर्मयोग की परिभाषा राजयोग की परिभाषा से अलग है, लेकिन जब राजयोग जो शब्द है वो योग जो धातु है हमारी, जो योग शब्द है, योग के आगे राज लगा तो वो राजयोग का अपना एक बृहद कॉन्सेप्ट आ जाता है। हठ योग प्रदीपिका में या हठ योग से संबंधित किताबों में ये कहा गया है कि केवलम राजयोग है हठ योग उपदेश दे, केवल राजयोग के लिए हठ योग का उपदेश दिया गया है। इसका मतलब यह है कि राजयोग भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। ऐसे ही कर्म योग को अगर आप देखेंगे, कर्म और भक्ति गीता का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है, जिसमें व्यवसायत्मिका बुद्धि का जो कॉन्सेप्ट आता है, जहां पे आप देखेंगे कि किस प्रकार से कर्म योग को बताने से पूर्ववत भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को दूसरे अध्याय में, खासकर सैंतालीसवें श्लोक, सैंतालीसवें, अड़तालीसवें, उनचास और पचास, ये योग का श्लोक है। तो सैंतालीसवें से पहले श्लोकों में अगर आप देखें तो भगवान ने व्यवसायत्मिका बुद्धि की बात की है, यानी कि आपको कोई कर्म करना है तो आपको पहले श्योर श्योरिटी की जो बात है तो वो उस धातु की विशेषता है, जहाँ पे कर्म क्री प्रत्यय जो जब लगता है तो क्री के साथ में जो धातु बन के आती है तो वो कुछ करने से संबंधित हो जाती है। वैसे योग जो शब्द है वो युजिर शब्द से आता है, युजिर समा युज समाधो युजिर योगे रुधादिगढ़ी। इसका मतलब ये है जोड़ना या मेल करना। इसमें मुख्य तौर पे आत्मा का ही कॉन्सेप्ट माना जाता है कि किस चीज को जोड़ना है हमें, तो हमें आत्मा को परमात्मा सत्ता के साथ में जोड़ना है, और ये जुड़ाव जो है यही कहलाता है रुधादिगढ़ी कॉन्सेप्ट। ठीक है, अब बात करते हैं चुरादिगढ़ी कॉन्सेप्ट का। चुरादिगढ़ी का मतलब होता है युज संयमन। युज संयमन का मतलब होता है अपने संयमित करना, किसी भी चीज को अंडर कंट्रोल करना, आपके प्रोसेसिंग सिस्टम में जो भी तीव्रता आ रही है उस तीव्रताओं को अपने अनुरूप बना लेना, उसको कंट्रोल कर पाना, ये जो है युज संयमन का तात्पर्य होता है। अब योग जो है वो तीन अवस्थाओं में परिभाषित हो गया आपके समक्ष में। पहली जो परिभाषा आई, पहली जो पहला जो क्रम आया वो आया समाधि से संबंधित, दूसरा आया जोड़ के, और तीसरा आया कंट्रोल करते हुए। तो तीन चीजों को अगर आप अपने में लेके चलते हैं तो आप योग की परिभाषाओं को प्राप्त कर जाएंगे। इन्हीं तीनों ग्राउंड पे न जाने कितने ऋषियों ने, न जाने कितने महर्षियों ने, और इस समय जो करंट के आर्ष विद्वान हैं, सबने अपने अपने हिसाब से परिभाषा दी है। कोई रुधादिगढ़ी कॉन्सेप्ट को लेके चलता है, कोई चुरादिगढ़ी और कोई दिवादिगढ़ी कॉन्सेप्ट को लेके चलता है। ये तीनों कॉन्सेप्ट किसके द्वारा दे दिए हैं? ये तीनों कॉन्सेप्ट है पाणिनि के द्वारा। और पाणिनि के पास कहाँ से आए थे? चौदह माहेश्वर सूत्रों के आधार पे। चौदह माहेश्वर सूत्र क्या है? जिसको भगवान शंकर के डमरू से निकला हुआ माना गया था और बाद में कालांतर में पाणिनि ने उन शब्दों को समझ के व्याकरण की रचना की, जिसको हम बोलते हैं पाणिनिकृत व्याकरण। उन्हीं व्याकरण के आधार पर हम लोग इस योग योग और योग से संबंधित जितने भी विषय हैं उनका अध्ययन करते हैं, उनकी परिभाषा को चरितार्थ करते हैं। किसी भी विषय की परिभाषा उस विषय की जान होती है। यदि आप उस विषय को पूरा समझना चाहते हैं तो कुछ सेट ऑफ़ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो उस पूरे सब्जेक्ट को प्रॉपर तरीके से समझा देता है। अब आप एक बात और समझिए, ऐसा माना जाता है कि पतंजलि जो है वो ही पाणिनि के सक्सेसर रहे हैं, पाणिनि के शिष्य रहे हैं, तो पतंजलि भी जो है वो बहुत विद्वान रहे हैं। कहीं ना कहीं व्याकरण से संबंधित एक कॉन्सेप्ट पतंजलि का ये भी माना जाता है। आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा जब मैं पतंजलि का वर्णन कर रहा था, तो उसमें ये बताया गया है कि पतंजलि जो है उन्होंने वो आयुर्वेद में भी पारंगत थे, साथ में व्याकरण में भी। तो उनके जितने भी श्लोक है, जितने भी सूत्र हैं, वो सारे के सारे सूत्र जो है वो कहीं ना कहीं व्याकरण की परम अवस्था को प्राप्त किए हुए सूत्र है। परम अवस्था का मतलब ये कि वो अपने आप में एक उत्कृष्टता लिए हुए सूत्र है। तो कहीं पे वो कॉन्सेप्ट रुधादिगढ़ी दिखेगा, कहीं आपको दिवादिगढ़ी दिखेगा और कहीं आपको चुरादिगढ़ी दिखेगा। ठीक है, तो आइए अब आगे इस इसी परिभाषा को कंटिन्यू करते हैं। देखिए, एक जो शब्द लिखा है युज्यते एतद इति योग, यानी कि इस इस व्युत्पत्ति के अनुसार कर्म कारक में योग शब्द का अर्थ चित्त की वह अवस्था है जब चित्त की समस्त वृत्तियों में एकाग्रता आ जाती है। युज्यते, युज्यते का मतलब जहाँ पे योजन हो जाए, जहाँ पे जुड़ाव हो जाए। बेसिकली चित्त जो है और चित्त की वृत्तियां, ये पतंजलि का अपना दिया हुआ कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट में बहुत ब्रॉडनेस है। चित्त की वृत्तियों को पांच माना जाता है, वृत्तियां पंचतया क्लिष्टाक्लिष्ट है, जबकि दोनों क्लिष्ट और अक्लिष्ट भी होती हैं। इसमें से कौन कौन से प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृति आपने देखा होगा। इन्हीं का, इन्हीं चित्त की वृत्तियां जो होती हैं, ऐसी ही वृत्तियों के लिए भूमियां भी बताई गई हैं, जो योग की भूमियां होती हैं, क्षिप्त, मूढ़, विक्षिप्त, एकाग्र और निरुद्ध। तो ये कहीं ना कहीं प्रमाण को भी अगर आप देखेंगे तो वो भी अगेन कई प्रकार में बच जाता है, है ना। वस्तु शून्य विकल्प, विकल्प भी बचेगा, है ना। उसके बाद विपर्य, विपर्य मिथ्या ज्ञान मत दुर्प प्रतिष्ठम, विपर्य भी बनेगा प्रमाण, है ना। प्रत्यक्ष अनुमान आगम तेन प्रमाणानि। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखते हैं तो ये संयमन, संयमन का बात हो रहा है, जो योग का एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, जो कि तीसरे कॉन्सेप्ट के तहत आता है। अब इसी प्रकार से अगर हम लोग परिभाषाओं को आगे लेके चलते हैं तो मैं आपको योग की परिभाषाओं की तरफ लेके चलता हूँ। बेसिकली पीछे वाले स्लाइड्स में यही सारी बातें लिखी हुई हैं, कैसे अभ्यास करना है, क्या कैसे आपको इन तीनों परिभाषाओं को चरितार्थ करना है। अब एक बड़ा प्रश्न ये आता है कि क्या एक योग के साधक के लिए ये तीनों परिभाषाएं आवश्यक हैं? जी निसंदेह ये मेरा मानना भी है और बहुत विद्वानों का भी मानना ये है कि कहीं ना कहीं अगर आप योग के एक हिस्से को फुलफिल करना करना चाहते हैं तो आपको इन तीनों हिस्सों को फुलफिल करना अनिवार्य है। क्यों? क्योंकि इन्हीं इन्हीं के आधार पे आप अपनी अगली यात्रा शुरू करेंगे। ऐसा नहीं है कि पहली परिभाषा अगर समाधि के से संबंधित है, युग युज समाधो शब्द आता है तो सीधे सीधे समाधि के लिए आपको प्रयत्नशील रहना है और बाकी आपको वृत्तियाँ, वृत्तियों का कुछ भी नहीं पता है, वृत्तियों को कंट्रोल नहीं कर रहे हैं, आप अपने इमोशंस को नहीं कंट्रोल कर रहे हैं और उसको संयमित नहीं कर रहे हैं। यानी संयमित का मतलब वो अपने हिसाब से भागे जा रही हैं। सूर्य के घोड़े जिस जिस प्रकार से कंट्रोल में रहते हुए सूर्य के प्रकाश को प्रेषित करते हैं, ठीक उसी प्रकार से आपको आपकी ऊर्जा को बना के रखना है और इसी ऊर्जा के आधार पर आप धीरे धीरे समाधि के लिए अग्रसर होते चले जाते हैं। बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि समाधि की आवश्यकता क्या है, तो देखिए समाधि की आवश्यकता ये है कि मनुष्य जो है, जो हमारा दर्शन योग दर्शन मानता है, वो ये कि मनुष्य की कई सारी योनियाँ हैं और उस योनि में मनुष्य लगातार ट्रेवल कर रहा है। जब उस योनियों को ट्रैवल करते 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 वो लगातार कंटिन्यू रह जाता है, तो ये इसी कंटिन्यूटी को फिनिश करने के लिए, ताकि आदमी अपने अपने जीव आत्मा को अब आराम दे। मनुष्य योनि जो है वो एक बार ही मिलती है और इसके बाद से अगेन फिर वो लगभग बहत्तर हजार योनियां जो है उसमें कंटिन्यू ट्रेवल कर जाता है। बाकी योनियों में ये कैपेसिटी नहीं है कि वो इन बातों को समझ सके और अपने आप को समाधि की तरफ अग्रसित कर सके। परंतु मनुष्य योनि जो है वो विरले मिलती है। जब इस योनि में हम आते हैं तो हमारे पास ये संभावनाएं होती हैं कि हम अपने आत्मा को वो पूर्ण विराम दे सकें, जिस विराम से, जिस विराम को त्याग करके वो इस, इस पूरे चराचर जगत के लिए निकली पड़ी थी। तो उसमें योग एक बहुत बड़ा साधन होता है। अब जो सांख्य दर्शन है, सांख्य दर्शन के पच्चीस तत्वों का भी अपना अपना सिद्धांत है, है ना, अन्य अन्य दर्शनों का भी अपना सिद्धांत है। लेकिन जो योग का सिद्धांत है, योग जो धारणा बना के देता है, वो यही कहता है कि आप योग के माध्यम से बहुत आसानी से, आसानी से इन द सेंस कि पाथवेज जो है वो क्लियर है। बाकी बहुत सारे दर्शनों में पाथवेज क्लियर नहीं है। आप देखेंगे अन्य जितने भी फिलोसॉफिकल अप्रोचेज हैं विश्व के, वर्ल्ड के, तो उन सारे अप्रोचेज में, अब जैसे रशिया का एक अप्रोच मैंने पॉलिटिकल साइंस में पढ़ा था, उसमें ये है कि आप जो है ईश्वर ने ऐसे, उनका कॉन्सेप्ट है कि ईश्वर जो है वो ऐसे अनायास ही दो लोगों को बनाए और फिर दो लोगों से दस लोग बने, उन लोगों को बना दिया, फिर वहां पे उन लोगों ने एक अपना पब्लिक वो इंटरेक्शंस किया और उसके बाद से कुछ लोग अपने में बट गए और कुछ लोग अपने आपस में बट गए और फिर ये कंटिन्यू हो गया। फिर इसी प्रोसेस में लास्ट में जाते जाते वो लोग अपना अपने शरीर का त्याग करते हैं और उन, उनको लगता है कि उसी शरीर त्याग के अनुसार फिर वो अपनी जीवात्मा को ही फिनिश करने के लिए लगे पड़े हैं। इसका एक पूरा बड़ा कॉन्सेप्ट है। एक और कॉन्सेप्ट आता है जैनिज्म में, आपने सुना होगा कि जो चंद्रगुप्त मौर्य थे वो बाद में श्रवण बेलगोला में जाके उन्होंने अपने शरीर का त्याग कर दिया था, है ना। तो एक तरीका ये भी होता है जिसमें व्यक्ति भूखा और इत्यादि रह के, वो जैन धर्म का अपना कॉन्सेप्ट है, सबका अपना अपना कॉन्सेप्ट है। लेकिन जो योग दर्शन है उसका कॉन्सेप्ट बहुत क्रिस्टल क्लियर है कि आप ये करेंगे तो आपको ये मिलेगा, ये करेंगे तो ये मिलेगा, ये नहीं करेंगे। जितने रास्ते हैं उन सारे रास्तों को इनलाइट कर रखा है हमारे ऋषियों ने। तो आइए उस परिभाषाओं को देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आखिर वो परिभाषाएं योग की क्या है।
अब जो सबसे इस पूरे पृथ्वी पे सबसे प्राचीन जो पुस्तक है वो है वेद। सबसे प्राचीन का मतलब कि जो हमारी कल्पनाओं से पहले की भी पहले के समय अंतराल में लिखी जा चुकी है। लोकमान्य तिलक जो है, जो जिनको बाल गंगाधर तिलक भी कहा जाता है, वो बहुत विद्वान हैं और ऐसे वेदों के इतिहास में उन्होंने बहुत सारी चीजें लिखी हैं। पीवी काणे जो है वो भी एक बड़े अच्छे राइटर रहे हैं, उनकी भी बहुत अच्छी पुस्तकें हैं जिसमें वो कल्चरल अप्रोच को, भारत की सांस्कृतिक विरासत को लेके लिखते हैं कि आखिर ये सेट काल रहा होगा। ऐसे ही कुछ और भी जेम्स प्रिंसेप वगैरह जो लोग रहे हैं, विद्वान रहे हैं, और और फिर यूरोप के खासकर ब्रिटेन के जब वो जब वो लोग भारत में आए तो उन लोगों ने काल निर्धारण किया है वेदों का। लेकिन वेदों के प्रॉपर कॉल काल को यदि देखा जाए तो मुझे लगता है कि पाँच हजार साल का जो कॉन्सेप्ट है, सात हजार से पाँच हजार साल पहले का कॉन्सेप्ट जो है वो ज्यादा मान्य है। उस समय लिखा गया ऋग्वेद में, ऋग्वेद चूंकि सबसे प्राचीन है और इसके दस मंडल हैं, इसमें दस हजार सात सौ अड़तालीस सूत्र है, जिसमें से इसी में हिरण्यगर्भ की, की जो संकल्पना है वो दी गई है, गायत्री महामंत्र की संकल्पना दी गई है, सोम के लिए और अग्नि के लिए, वायु के लिए इत्यादि देवताओं के लिए भी जो मंत्र है वो ऋग्वेद में। इसी ऋग्वेद के प्रथम जो खंड है तो उसके अठारहवें के सातवें भाग में लिखा गया है कि यस्मा यस्मादृतेन सिद्ध्यति यज्ञो विपश्चित तश्चन सधीना योग मिनवती योग मिन्विता। अर्थात विद्वानों का कोई भी कर्म बिना योग के पूर्ण अर्थात सिद्ध नहीं होता है। विद्वान का मतलब यहाँ पे बेसिकली वो है जो विषय के विद्वान है, साथ में जिनको ब्रह्म ज्ञान है। अगर वो विद्वता आती है, उस विद्वता की अगर आप बात करते हैं तो बिना योग योग के तीनों पार्ट में, जिसमें समाधि से संबंधित बातें भी हैं, यानी कि आपको अल्टीमेट अपना वो पता है गोल कि आपको जाना कहाँ है वो, और साथ में योग संयमन है, यानी संयमित तौर पे, यानी कंट्रोल मैनर में, जिसमें अहंकार और चित्त की तमाम जो वृत्तियां हैं वो नहीं आती हैं, और जो एक संयोजन है कि हमें आत्मा से और परमात्मा को की तरफ रुख करना। जब आप दूसरे कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं, परमात्मा सत्ता के कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं, तो आप बतौर आस्तिक लेके चलते हैं। ऐसा नहीं है कि आप ईश्वर की संकल्पना को नकारते भी हैं और साथ में ये भी कहते हैं कि मैं योग का आचार्य हूँ और योग से संबंधित विद्वान हूँ और या योग से संबंधित टीचर हूँ, मैं ईश्वर की सत्ता को नहीं मानता हूँ। यदि आप ईश्वर की सत्ता को चैलेंज करेंगे तो आपको फिर दूसरे कॉन्सेप्ट को, योग का दूसरा जो शब्द है वो ही छोड़ना पड़ेगा, यानी पूरा पूरा योग ही आपसे छूट जाएगा। तो ऋग्वेद के अनुसार, यानी वेद के अनुसार ये मानना है कि कोई भी विद्वान, यानी जो ब्रह्मज्ञानी है या जो ब्रह्म को जानने की इच्छा है या जो मुमुक्षु है, वो बिना योग के सिद्ध नहीं कर सकता अपने अपने इस ज्ञान को या किसी भी कार्य को करने के लिए। ठीक है, अब ऋग्वेद में ही देखते हैं, और ऋग्वेद का और सामवेद का, अथर्ववेद का कुछ कुछ श्लोक जो है वो इस तरीके का है। सद सद्वा नो योग आभुवत सराय सप्रध्याम, अर्थात वह आदित्य शक्तिमान अखंड आनंद परिपूर्ण सत्य सनातन परम तत्व हमारी समाधि की स्थिति में दर्शन देने के निमित्त अभिमुख। बेसिकली ये जो पूरा सेगमेंट है, पूरा ध्यान वाला जो सेगमेंट है, इसमें होता क्या है कि हम ईश्वर की प्रार्थना कर रहे होते हैं वेदों के माध्यम से। क्योंकि ऋग्वेद जो है, ऋग्वेद और सामवेद, देखिए आपको वेदों को पहले समझना होगा। यजुर्वेद जो यजुर्वेद है वो गायन का है, साथ में उसमें उसमें कुछ श्लोक भी हैं। हाँ, जो सामवेद है वो पूरी तरीके से संगीत आधारित है। हाँ, अथर्ववेद जो है जिसमें जादू टोने से संबंधित बहुत सारी बातें की गई हैं। ऋग्वेद जो है वो हमारा मंत्रों से संबंधित और देवताओं को समर्पित मंत्र है। तो इसमें जब हम ईश्वर की संकल्पना करते हैं, ईश्वर को याद करते हैं, ईश्वर को प्रणाम करते हैं, तो हम उन्हें बताते हैं, मतलब उनके सामने अपने अपने श्लोकों के माध्यम से अपनी बातों को रखते हैं। तो जहाँ पे योग शब्द आता है, योगे योगे त्वस्तरम वाजे वाजे हवा महे सखाय इंद्र भूत है, शुक्ल यजुर्वेद का ये हिस्सा है ग्यारह बाई चौदह का। अर्थात हम जो साधक हैं प्रत्येक योग अर्थात समाधि की प्राप्ति के लिए हर परेशानी में परम ऐश्वर्यवान इंद्र का आवाहन करते हैं। बेसिकली इंद्र को देवता माना गया है। मैंने बताया ना, इंद्र, अग्नि, सोम, सूर्य इत्यादि, पृथ्वी और धौ और भी बहुत सारे लगभग दस बारह देवताओं का उल्लेख है ऋग्वेद में। तो उन्हीं के आधार पे देवता इंद्र के की उपासना हेतु योग शब्द का प्रयोग वेदों में देखने को मिलता है। अब हठयोग के अंगों का भी वर्णन है अथर्ववेद, मैंने आपको बताया अथर्ववेद जो जो जादू टोने से संबंधित है, जिसमें बहुत सारे मंत्रों का उल्लेख है, जिसमें मारण शक्तियां भी दी गई हैं। और आपको पता है अथर्ववेद की कहानी किस तरीके से, अथर्ववेद वेद त्रयी जो था वो बेसिकली ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद था, लेकिन अथर्ववेद जो है वो अथर्वा ऋषि ने बहुत बहुत प्रयास किया था और जिसमें सर्वाधिक श्लोक जो दिया वो मार्कंडेय ऋषि ने दिया था। तो स्वयं महादेव ने, देवाधिदेव महादेव ने दधीची के आश्रम में इस बात को कहा था कि यदि ब्रह्मा ने तीन वेदों का ज्ञान दिया है तो मैं चौथे वेद को अब, अब ये स्थान देता हूँ कि ये भी चार वेद होंगे और इन्हीं चारों वेद के आधार पे समस्त ज्ञान जाना जाएगा। यानी कि वेद चत्वारी वेद हो गए, पहले वेद त्रयी माना जाता था, तो वेद त्रयी से वेद चत्वारी की तरफ अगर जाने का, अभिमुख होने का कोई कारण है तो वो है देवाधिदेव महादेव, जिनके कारण से ही हम लोग योग शास्त्र का अध्ययन कर पाते हैं। अब बात करते हैं अथर्ववेद की, जो दसवें अध्याय के पहले सर के इकतीसवें श्लोक में है, अष्टचक्र नवद्वारा देवानाम। ये बड़ा महत्वपूर्ण श्लोक है। अष्टचक्र नवद्वाराम देवानाम पुर्योधया तस्याम हिरणमय कोश स्वर्गो ज्योतिषवृत, है ना। अर्थात आठ चक्र, आठ चक्र का आपको नाम पता होना चाहिए। नौ द्वार यानी शरीर के नौ, शरीर के नौ द्वार हैं टोटल, अगर आप काउंट करेंगे तो, जहां से आपके शरीर में प्रवेश किया जा सकता है। एक दो कान हो गया, दो आंखें हो गई, दो नाक, है ना, एक मुंह गुदा द्वार हो गया और एक यूरिनल द्वार हो गया। तो कुल मिला के और एक, हाँ ये आठ हो गया, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात और गुदा द्वार और क्या कहते हैं मूत्र द्वार, टोटल नौ द्वार हो गए। सो युक्त हमारा शरीर और आठ चक्रों का आपको बताइए, सहस्रार, स्वाधिष्ठान, आज्ञा, मणिपूरक इत्यादि आठ चक्र होते हैं। इसमें हिरण्यमय कोश है। हिरण्यमय कोश का मतलब आपको पता है, जो स्वर्ण के समान एक अंडे जैसी संरचना जिसको बोलते हैं, हिरण्यमय कोश है, जो ज्योति वो असीम आनंद से युक्त है। इसी को आपने योग में सुना होगा, जब हम जिह्वा को थोड़ा सा एक्टिवेट करते हैं और पीछे की तरफ टच करते हैं, टच करने की कोशिश करते हैं, जिसमें से ब्रह्मरंध्र से एक, एक आनंदमयी जो लिक्विड है वो टपक रहा है, जिसके विषय की संकल्पना आपने योग में सुनी होगी, है ना। तो वही थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए बात कही गई है, वास्तव में असीम आनंद की प्राप्ति ही योग है, यानी कि असीम आनंद की प्राप्ति योग से संभव है, यानी पॉसिबिलिटी जो है वो असीम आनंद की, असीम यानी, यानी ऐसा आनंद जिसको आप ब्रह्मरंध्र के माध्यम से देख सकते हैं। अगेन फिर वही व्यवसायत्मिका बुद्धि के माध्यम से आपको समझाने की बात की जा रही है। व्यवसायत्मिका बुद्धि का बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट दिया है भगवान श्री कृष्ण ने। बार बार अगर आप उस विषय को बात करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आखिर किस प्रकार से आपको लालच दे के यदि कोई काम कराया जाए कि भाई ये योग है और योग से ये लाभ होने वाला है, आप इसके लिए कीजिए, लाभ के लिए आप योग कीजिए तो योग से लाभ होगा, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ आपके इंटरेस्ट के लिए होता है। अगर आप उस चीज को समझेंगे, करीब से देखेंगे, जानेंगे तो आप खुद ही नल एंड वॉइड होते हुए, माने बाकी चीजों से नल एंड वॉइड हो जाएंगे आप और इस दिशा में अग्रसित हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये दिशा जो है वो आपको वास्तविक मार्ग पे प्रेषित करती है। अब इस वास्तविक मार्ग पे अगर आपको चलना है तो उसके लिए पहले आपको थोड़ा सा, जैसे बच्चे को चॉकलेट देते हैं, ठीक उसी प्रकार से आपको थोड़ा सी चॉकलेट देने की बात होती है कि करेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा, योग के भाव को समझेंगे तो आनंद आएगा, इत्यादि इत्यादि। अब ये भी बड़ा प्रश्न आता है कि जो हमारे टीचर हैं, आचार्य हैं, क्या वो हमें बताते हैं तो वो, वो क्यों नहीं इस आनंद को ले लेते हैं? तो देखिए ऐसा है, माइल स्टोन का काम होता है अपने ऊपर लिखे रहना कि दिल्ली 200 किलोमीटर, आप हरिद्वार से जब दिल्ली जाएंगे तो आपको ये माइल स्टोन कई जगह दिखेगा। तो आप यात्री हैं, आप छात्र हैं तो आप यात्री हैं, और जो टीचर होता है वो माइल स्टोन के तौर पे, वो जाएगा या नहीं जाएगा ये उसकी, उसके ऊपर होता है। बस उसको ये पता है कि मेरे को इतना पता है कि दिल्ली का एक किलोमीटर, तो हर जगह से फिर टीचर जो है स्टूडेंट आता जाता है और वो भी माइल स्टोन बनता चला जाता है। कुछ पीछे वाले माइल स्टोन बन जाते हैं, कुछ आगे वाले माइल स्टोन बन जाते हैं, यानी कि कुछ लोग बहुत विद्वान हो जाते हैं और कुछ लोग कम विद्वान रहते हैं। तो वो या तो वो क्षेत्र से हट जाते हैं या तो कुछ और करने लगते हैं, या वो बताते रहते हैं कि अच्छा बच्चों तुम आगे बढ़ो आगे बढ़ो, तो धीरे धीरे पुश करते हुए लोग एक दूसरे के सहारे से आगे बढ़ रहे हैं। अब बात करते हैं उपनिषदों में जो योग है, उपनिषद आपको पता ही होगा, उपनिषद जो है वो बेसिकली 108 प्रकार का है। उसमें से बहुत सारे उपनिषद हैं, ईश केन कठ प्रश्न मुंडक मांडू के छांदोग्य ऐतरेय तैत्तिरीय बृहदारण्यक, ये आपका नेट का भी सिलेबस है और ये स-, ये जो उपनिषद है ये महत्वपूर्ण उपनिषद भी माने जाते हैं। इसके अलावा कुछ उपनिषद योग से भी संबंधित है, जिसमें योग शिखोपनिषद हो गया है ना, और भी योग से संबंधित बहुत सारे उपनिषद हैं। उसमें योग शिखोपनिषद में क्या कहा गया है, यो पान प्रा-, प्राणयो ऐक्यम स्तरजो रेत सोस्तथा सूर्य चंद्र मसोर योगा जीवात्मा परमात्मनो एव तो द्वंद्व जालस्य संयोगो योग उच्यते है। यानी सूर्य चंद्र के संयोग से, अर्थात प्राण अपान की एकता। प्राण और अपान आपको पता है, प्राण जो है वो बेसिकली पांच प्रकार का होता है, प्राण अपान समान व्यान और उदान, जिसमें से एक का नाम ही प्राण है। तो ठीक उसी प्रकार से तो प्राण और अपान, अपान वायु जो है, है ना, उसकी एकता, सतरज रूपी कुंडलिनी की शक्ति व श्वेत रूपी आत्म तत्व का मिलन, बड़ा जबरदस्त है ये। सत और रज।
तमस नहीं, सत रूपी और सत्य और रजस जो तत्व है उसके, उसका ही प्रारूपण है कुंडलिनी शक्ति, उसकी और श्वेत रूपी आत्मा, यानी आत्मा से जब कुंडलिनी शक्ति का मेल होता है, जिस समय सूर्य स्वर एवं चंद्र स्वर का मिलन होता है, जिस समय परमात्मा सत्ता का, उस समय परमात्मा सत्ता और, और सामान्य सत्ताओं का मिलन होता है, ये समस्त प्रक्रियाएं जो है वो योग के तहत जानी जाती हैं। यानी कि प्राण वायु जो है उसका अपान वायु के साथ में मिलन, कुंडलिनी का आत्मा के साथ में मिलन और आत्मा का परमात्मा के साथ में मिलन, आत्म तत्व के साथ में परमात्मा तत्व का मिलन। तो ये एक प्रोसेस है। इसी प्रोसेस के आधार पे आप योग को सिद्ध कर पाते हैं। योग घटित होने के लिए मैंने आपको पहले बता रखा है कि योग घटित होने के लिए पांच भूमियों की आवश्यकता बहुत ज्यादा है, जिसमें आपको आपकी जो बुद्धि है, आपका जो मन है, जो आपका चित्त है, आपका जो अहंकार है, उन सारे मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इन चारों पार्टों को लेके आपको पांच भूमियों पे लड़ना पड़ता है। चित्त, विक्षिप्त, एकाग्र, मूढ़, निरुद्ध। तो निरुद्धता की अवस्था जब तक आएगी वही समाधि की, वहीं से समाधि शुरू हो जाती है। शुरुआती समाधि, समाधि के भी कई प्रकार है, संप्रज्ञात और संप्रज्ञात दो मेजर है, उनमें से भी कई सारा बंटवारा हुआ पड़ा है, ठीक है। तो वो एक बार आप डिटेल स्टडी करेंगे पतंजलि को तो आपको पता चल जाएगा कि आखिर इनके प्रकार कित, कित, कितने कितने प्रकार के हैं। पहले अध्याय के चालीसवें पैंतालीसवें से लेके शुरू हो जाती है और समाधिपाद खास करके इसी बात का विलक्षण प्रतिरूपण है। अब योग शिखोपनिषद में योग की एक और चर्चा है। मंत्रो लयो हटो राज योगांता भूमिका क्रमात् एक एव चतुर्डांग्य महायोग विधीयते, अर्थात मंत्र योग, लय योग, हठ योग और राजयोग, ये चारों यथाक्रम चार भूमिका है। चारों मिलकर ये एक ही चतुर्विध योग बनता है जिसे महायोग कहते हैं। महायोग उपनिषदों में मोक्ष प्राप्ति के लिए ज्ञान के साथ साथ योग को भी आवश्यक माना गया है। मतलब ये है बेसिकली कि मंत्र योग से लय योग आता है, लय से फिर हठ की तरफ आप अग्रसर होंगे और हठ से राज, यानी कि जैसे चार दिशाएं मिलकर एक ब्रह्मांड का, एक पृथ्वी का निर्माण करने में सक्षम है, ठीक उसी प्रकार यदि एक वास्तविक जो महायोग जिसको घटित होना है, महायोग का मतलब that is a part of a संयोग। जैसे होता ना कि आज ये योग है, आज का योग ऐसा है कि आप उत्तर जा सकते हैं, आज योग नहीं है। योग और संयोग का तात्पर्य यानी योग की जो तीसरी परिभाषा है उस आधार पर, यानी जो योग शब्द का तीसरा मूल है, है ना, उस आधार पर संयोग या संयोजन की जो बात की जाती है। बेसिकली योग शिखोपनिषद के अनुसार ये है कि आप यदि मंत्र जपते हैं तो फिर आपका कहीं ना कहीं आपका मन जो है वो लयित होता है, लय यानी कंट्रोल में आता है, और आप अन्य विषयों में यानी चित्त के चित्त के विषयों में विक्षिप्त नहीं होते हैं और अन्य विषयों की तरफ भागते नहीं हैं। लिहाजा जब आप लय योग में आ जाएंगे फिर एक तो ये एक कंडीशन ये हो गई और दूसरी कंडीशन हठ योग के अभ्यास से आप धीरे धीरे मन को कंट्रोल कर ले जाएंगे, फिर वो राजयोग घटित होगा, मेडिटेशन की अवस्था आएगी और धीरे धीरे यानी ध्यान की अवस्था आएगी और आप समाधि की तरफ अग्रसर हो जाएंगे। ऐसे ही चौथी परिभाषा श्वेताश्वतर उपनिषद में है, उसमें यह है न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु प्राप्तस्य योगिन अग्निमयम शरीरम, दूसरे का बाईसवां।
योग की अग्नि से बना हुआ शरीर जिसे प्राप्त होता है उसे कोई रोग नहीं होता, न बुढ़ापा आता है और मृत्यु भी नहीं होती है। इस देखिए ऐसा ना उपनिषदों से परिभाषाओं को सीधे उठा लिया गया है यहाँ पे। अगर आप इस श्वेताश्वतर उपनिषद के कॉन्सेप्ट को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि श्वेताश्वतर उपनिषद जो है वो किस प्रकार की भावनाओं को किस प्रकार से इस शब्द को लिया है। आगे और पीछे के शब्दों को जानना हमारे लिए बड़ा जरूरी है। तो बेसिकली श्वेताश्वतर उपनिषद जो है वो ये मानता है कि अगर आप योग करते हैं तो आपको मृत्यु जैसा जो भय होता है या मृत्यु जैसी जो पीड़ा होती है या मृत्यु जैसी जो चीज होती है वो उसको टाला जा सकता है। पहले के समय में आप देखते थे ऋषि जो थे, पहले का समय छोड़िए, अभी 200 साल 300 साल पहले की बात देखिए, 200 साल भी क्या, वैसे तो अभी जस्ट 20 साल पहले ही मृत्यु हुई है। देवरहा बाबा का आपने नाम सुना होगा, वो उनकी आयु जो है वो लगभग 400-500 साल मानी जाती है कि वो 400 साल लेते थे, 400 साल जिंदा रहे हैं। वो प्रधानमंत्री नेहरू को भी आशीर्वाद दिए हैं, तो लास्ट में इंदिरा गांधी और उनके पुत्र जो है उनको भी आशीर्वाद दे चुके हैं। हाँ, तो राजीव गांधी तक उनका काल रहा, यानी हर हर क्षण के लोगों को उन्होंने देखा है, न जाने भारत को बनते हुए देखा, कितने लोगों ने उनको देखा, और पूरा इतिहास जो है उनका देवरिया जो जो है उत्तर प्रदेश का एक जिला है देवरिया में, वहीं के एक ऋषि रहे हैं देवरहा बाबा, अभी भी उनकी समाधि है वहां पे। तो कहने का मतलब ये है कि वास्तविकता में मृत्यु और और इन दुख से और दौर्मनस्य से अगर आपको दूरी बनानी है तो श्वेताश्वतर उपनिषद की ये परिभाषा बहुत हद तक यूटिलाइज की जा सकती है। अब बात देखते हैं अमृत अमृतादानो अमृतानुद उपनिषद के अनुसार क्या है। अमृत नाद उपनिषद है बेसिकली इसका नाम अमृत नादोपनिषद इसको बोलते हैं। तो अमृत नादोपनिषद के अनुसार क्या है, प्रत्याहारता ध्यान प्राणा या मौन धारणा तर्कश्चैव समाधिश्चैव षडयोग उच्यते। षडयोग जो है ना, जिसको षडांग योग भी बोला जाता है, या षडयोग यानी कि छह योगों का जो वो है मूल तत्व है। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, बहुत सारे लोगों ने, किसी ने योग को जो है अष्टांग बोला है, किसी ने योग को सप्तांग बोला है, किसी ने घटस्थ योग बोला है, किसी ने षडांग योग बोला है। तो हर व्यक्ति जो है ना वो योग की अलग अलग परिभाषाओं को परिभाषित करता आया है। तो जिसमें क्या है बेसिकली प्रत्याहार, धारणा, प्राणायाम, तर्क और समाधि, ये अमृतनाद उपनिषद के अनुसार है कि ये ये षडांग योग का एक एक प्रकार है। ठीक है, अन्य उपनिषदों में जैसे जिसमें आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणी, धारणा और धारणा, ध्यान और समाधि, ये छह अंग बताए गए हैं। ठीक है, तो अलग अलग अब किसी में यम नियम भी जोड़ दिया गया है तो इस प्रकार वो अष्टांग हो जाता है। सप्तांग योग भी है, घटस्थ योग जिसको बोलते हैं, तो अलग अलग कई सारे प्रकार हमें देखने को मिल जाते हैं। श्वेताश्वतर उपनिषद जो है वो भी योग के फलों को स्पष्ट करती है, बोलती है क्या योग का फल बताते हुए लघ लघुत्वम आरोग्यम मलोल त्वम वर्णम प्रसादम स्वर सौष्ठम च गंधा शुभो मूत्र पुरीश मल्यम योग पवित्रम प्रथमा वदंती। अर्थात योग सिद्ध हो जाने पर शरीर हल्का हो जाता है, शरीर निरोगी हो जाता है, विषयों के प्रति राग नहीं रहता, नेत्रों को आकर्षित करने वाली शरीर को क्रांति प्राप्त हो जाती है, अर्थात योगी का शरीर आकर्षक हो जाता है, उसका स्वर मधुर हो जाता है, शरीर से दिव्य गंध आती है, शरीर में मलमूत्र की कमी हो जाती है, यानी कि उसे फिर बाकी चीज़ों से परेशान नहीं होना पड़ता। श्वेताश्वतर उपनिषद जो है वो ये कहना चाहता है कि योग के जितने भी विद्यार्थी हैं, यदि वो योग को घटित करते हैं, योग का अभ्यास करना शुरू करते हैं तो एक चेहरे पे कांति तो आई जाती है। और इसका प्रत्यक्ष उदाहरण मैं न जाने कितने छात्रों को देखता था। मेरे विश्वविद्यालय में बहुत सारे छात्र ऐसे थे जो प्रातःकाल प्राणायाम करने जाते थे महाकाल मंदिर पे, और वो लोग जब प्राणायाम करते तो धीरे धीरे उनके चेहरे पे एक जबरदस्त कांति देखने को मिला करती थी। तो ये श्वेताश्वतर उपनिषद की परिभाषा जो है वो बहुत हद तक लाभकारी है। अब बात करते हैं कठोपनिषद की। कठोपनिषद और उसमें मैत्राणु उपनिषद में कहा गया है एकत्वम प्राण मनसोर इंद्रिया इंद्रियाणाम तथैव च सर्वभाव परित्यागो योग इत्याभिधीयते। योग इत्याभिधीयते जो शब्द है ये कई सारे परिभाषाओं में यूज योग किया यूज किया गया है। ठीक है, तो छठे का पच्चीसवां है, अर्थात मन प्राण और इंद्रियों का एक हो जाना, एकाग्र अवस्था को प्राप्त कर लेना, बाह्य विषयों से विमुख होकर इंद्रियों का मन में और मन का आत्मा में लग जाना, प्राण का निश्चल हो जाना, ये समस्त प्रक्रियाएं क्या कहलाती हैं, योग कहलाती हैं। बेसिकली इसमें मन मन के कॉन्सेप्ट को बहुत हद तक बताया गया है। बताया गया है कि कहीं ना कहीं आपको मन और इंद्रियों को कंट्रोल करना है। यदि आप मन और इंद्रियों को कंट्रोल कर ले जाते हैं तो उससे योग घटित होता है, और योग घटित होगा तो उसके बाद फिर आप धीरे धीरे प्राण की निश्चलता को प्राप्त कर लेंगे। योग शिखोपनिषद में भी एक बात अगेन कही गई है पहले के अड़सठवें और उनहत्तरवें में कि यो पान यो पान प्राण योरेकम स्तर जोरे स्तोता सूर्य चंद्र मसोर योगे जीवात्मा परमात्मा एव तु द्वंद्व जालस्य संयोगे योग उच्यते, है ना। अपना अपनी प्राण की एकता कर लेना, स्वरज रूपी महाशक्ति कुंडलिनी को स्वरेत रूपी आत्म तत्व के साथ संयुक्त करना, सूर्य पिंगला सूर्य और यानी पिंगला और चंद्र अर्थात इड़ा स्वर का संयोग करना, परमात्मा जीवात्मा का योग संयोग, ये सब योग है। तो बेसिकली मैंने आपको बताया कि हठ योग भी यही बात करता है, हकार गतिता सूर्य टकार चंद्रोचते सूर्य चंद्रमा सूर्य योगा हठ योग निगद्यते। हठ योग भी इसी प्रकार की बातों को कहता है कि आपको कहीं ना कहीं हकार और ठकार को मिलाना है, इंद्र इंद्रियों को कंट्रोल करना है, साथ में सूर्य स्वर और चंद्र स्वर को मिलाना है, और ये सारा मिलन जो है वो कहीं ना कहीं योग के तौर पे स्थापित हो जाता है। ठीक है, अब पुराणों में भी देखा जाए, पुराण जो है बेसिकली अट्ठारह माने गए हैं, अट्ठारह पुराणों में जो है वो है, उनमें से बहुत सारे पुराणों में योग देखने को मिलता है। जैसे नारद पुराण है, ब्रह्म पुराण है, ब्रह्म वैवर्त पुराण है, ब्रह्मांड पुराण है, नारद पुराण है, उसके बाद विष्णु पुराण है, जितने विष्णु भगवान का अवतार है उन सब पे एक एक पुराण है, मत्स्य पुराण इत्यादि इत्यादि। तो उसमें एक एक पुराण है अग्नि पुराण। अग्नि पुराण क्या कहता है, ब्रह्म प्रकाशकम ज्ञान योगस्त्र त्रयचिंतता चित्त वृत्ति निरोधश्च जीव ब्रह्मात्मनो परा, अर्थात ब्रह्म में चित्त की एकाग्रता, यही योग है। यह टॉप लेवल की परिभाषा, जहाँ पे आप देखेंगे कि योग को बेसिकली कंट्रोल करने की बात है कि योग का फाइनल आउटकम क्या है, क्या है। नारद पुराण में और नारद भक्ति सूत्र, इन दोनों को अगर देखा जाए, नारद भक्ति सूत्र में भक्ति के कई सारे प्रकार बताए गए हैं, उसी का एक एक, एक बड़ा वर्जन अगर देखा जाए तो नारद पुराण है। नारद पुराण में योग, अष्टांग योग का जो है वर्णन है। इसमें योग सूत्र में यम के पांच वेद हैं। नारद पुराण में कम से क्रमशः अहिंसा, सत्य, आस्ते, ब्रह्मचर्य, परिग्रह, अक्रोध, अनुसया, ये सात भेद हैं यम के। यम को बेसिकली हम ये मान के चलते हैं कि पाँच है ना, अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, लेकिन अक्रोध और अनुसुईया ये सात दो भेद एक्स्ट्रा हो जाता है नारद पुराण के अनुसार। मत्स्य पुराण को देखते हैं, मत्स्य पुराण जो है उसमें कर्म योग जो है उसका महत्वपूर्ण भाग है। देखिए विष्णु भगवान के अवतार जितने भी संबंधित रहे हैं उन सारे अवतारों में कहीं ना कहीं जो है वो कर्म योग की महानता आपको देखने को मिल जाएगी। और मत्स्य पुराण तो भगवान विष्णु का सबसे पहला पुराण अवतार माना जाता है, मत्स्य अवतार, जिसके कारण से समस्त पृथ्वी जो है वो मानी जाती है। आज के वैज्ञानिक भी इस बात को मानते हैं कि सबसे पहले सरीसृपों में मछली जैसे ही किसी जीव का आगमन इस पृथ्वी पे हुआ होगा, क्योंकि मछलियां ही सबसे प्राचीन मानी गई है या उससे संबंधित जो जीव है वही सर्वाधिक पुराना माना गया, पुराना माना गया है। अब ब्रह्म पुराण के अनुसार देखते हैं, ब्रह्म पुराण में बताया गया कि शीत व उष्णता में कमी योग का, का अभ्यास नहीं करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, कहाँ कहाँ नहीं करना चाहिए, जीर्ण घरों में। आपने देखा होगा हठ योग प्रदीपिका में इस विषय में बताया गया है कि योगी का स्थान कैसा हो, थोड़ा सा जमीन से ऊंचा हो, शुद्ध हो, साफ हो, स्वच्छ हो, निर्मल जल के पास में हो, जंगल में बहुत ज्यादा ना हो, या ऐसे जीव जहाँ पे रहते हो वहां पे ना हो जहाँ पे हानिकारक जैसे सांप बिच्छू इत्यादि स्थान पे सरीसृपों के निकट ना हो, श्मशान में योग जो है वो ना हो, इत्यादि इत्यादि। यही बात ब्रह्म पुराण में भी कही गई है। स्कंद पुराण जो है वो स्कंद ब्रह्म पुराण आपको पता है ये ब्रह्म से संबंधित है। ब्रह्म जो है वो ज्ञान की देवता है। बेसिकली योग के तीन प्रकार, ठीक है, हठ हठ का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, हठ से संबंधित ही राज मंत्र इत्यादि आ जाता है। फिर आता है कर्म का प्रकार। कर्म वाले में जो है विष्णु भगवान की महत्ता है, हठ में भगवान शिव की महत्ता है, और फिर ज्ञान वाले में ब्रह्मदेव का पूरा है। तो ब्रह्मदेव जो है वो पूरी तरीके से कायदे कानून नियमों के साथ में बंधे हुए देवता रहे हैं शुरू से ही। और जो महादेव है, महादेव जो है वो किसी कायदे कानून से नहीं, उनको सिर्फ एक चीज चाहिए, वो है प्रेम। और प्रेम के आधार पे आप कुछ भी कीजिए, है ना। आप जाके स्मशान में कीजिए योग, उनके तो जो जितने गढ़ इत्यादि हैं वो सब श्मशान से, वो खुद भी श्मशान की विभूति अपने ऊपर लगाए रखते हैं। तो वो भी उनका एक अपना कॉन्सेप्ट है। ब्रह्म पुराण का ब्रह्म या ब्रह्म देवता से संबंधित उनका एक अपना कॉन्सेप्ट है। भक्ति जो है वो भगवान विष्णु से संबंधित है और कर्म जो है वो भगवान विष्णु से संबंधित है। नवधा भक्ति का बहुत अच्छा प्रकार भगवान विष्णु के द्वारा बताया गया है। तो ये जो है तीन प्रकार में बेसिकली हम लोग योग को बांट सकते हैं। स्कंद पुराण में भी जो है वो योग का वर्णन है, इसमें क्रिया योग से और भक्ति योग से संबंधित बातें बताई गई है। लिंग पुराण में भी इसी प्रकार के योग का वर्णन है। अब भगवत गीता जैसा मैंने आपको बताया one of the most prominent book ever, है ना, जिसमें दूसरे अध्याय का अड़तालीसवां, पचासवां, छठे अध्याय में योग, आठवें अध्याय में योग, सातवें अध्याय में योग, हर जगह योग का जो है वो देखने को, परिभाषा देखने को मिल जाता है। इसमें क्या आता है कि योग कुरु कर्माणि संगे तत्व धनंजय सिद्ध सिद्ध समभूत्वा समत्वम योग उच्यते। समता की बात की कि समता जो है वो वो योग है। समता मतलब बेसिकली इसके इसके अगर आप इतिहास को देखेंगे तो इसमें आता है कि आप आ, किस प्रकार से आप व्यवसायत्मिका बुद्धि की तरफ प्रयोग कर जाते हैं, आप बार बार प्रॉफिट की तरफ जाते हैं। ऐसा नहीं है, आपको ना ही उसमें जाना चाहिए ना ही इसमें आना चाहिए, आपको मध्यस्थ होना चाहिए। निरुद्ध अवस्था की बात की, निरुद्ध के ऊपर बहुत सारे श्लोक जो है वो गीता जी में सुनियोजित ढंग से बताया गया है। तो भगवान विष्णु बताते हैं भगवान श्री कृष्ण के रूप में कि कहीं ना कहीं आपको समत्व भाव लेके आना चाहिए। जब एक बार आप समत्व हो जाएंगे तो आपके अंदर योग घटित होना शुरू हो जाएगा और यही अवस्था आपके कल्याण का कारक बनेगी। बाकी अन्य चीजों के ऊपर फोकस करेंगे तो आप निसंदेह कल्याण के प्रति जो है वो रोचकता से नहीं जा पाएंगे आगे। जैन दर्शन और बौद्ध दर्शन भी इस बात को बहुत अच्छे तरीके से मानता है। द्वात्रिशिका जो है वो जैन धर्म की एक महत्वपूर्ण किताब है, जिसमें से जो है वो महाव्रतों की बात की गई है और जैन आचार्यों के अनुसार जैन आचार्यों ने इस विषय पे बहुत सारी बातें बताई हैं। आप देखेंगे जैन धर्म जो है वो बेसिकली दस क्रियाओं का पालन करता है, जिसमें क्षमा, मृदुला, सरलता, शौच, सत्य, संयम, त्याग, औदासीन्य, ब्रह्मचर्य और अहिंसा की बात है। तो ये भी, ये कॉन्सेप्ट जो है वो कहीं ना कहीं योग का कॉन्सेप्ट है। ठीक इसी प्रकार जो है बौद्ध दर्शन जो है वो भी कुछ छह सात दृष्टियों की बात करता है, आठ दृष्टियों की बात करता है, जिसमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, वाक, कर्म, आजीव, व्यायाम, स्मृति इत्यादि की बातें की गई हैं। तो ये जो दर्शन है बौद्ध और जैन, ये इसमें आत्मा की कल्पना, ईश्वर की कल्पना से संबंधित बातें हैं और ये लोग भी कहीं ना कहीं जो सनातन दर्शन है, जो योग दर्शन है, उसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट को उन्होंने लिया हुआ है। इनके क्षमा कीजिए, इनके दर्शनों में सांख्य दर्शन का भी बहुत बढ़िया इंपैक्ट देखने को मिल जाता है। अब योग की अन्य परिभाषाओं में देखें तो महर्षि वेदव्यास जो है उनका भी अपना अपना योग समाधि जो है, योग को समाधि बताया महर्षि वेदव्यास ने। गुरु ग्रंथ साहिब में भी निष्काम कर्म की बात की गई है। महर्षि याज्ञवल्क्य ने जीवात्मा और परमात्मा के संयोग को बताया है, है ना। याज्ञवल्क्य वही यज्ञ वाले पंडित श्री राम शर्माचार्य गुरुदेव मेरे, है ना, उन्होंने बताया कि जीवन जीने की कला, the art how you are living your life beyond of samadhi. समाधि तो एक अलग पार्ट है, वो तो जब आएगी तब आएगी, लेकिन how you are living your life, क्योंकि जब आप लाइफ जीना सीख जाते हैं तब आपको पता चल जाता है कि एक्चुअल लाइफ का उपयोग क्या है, और फिर आप समाधि की तरफ उद्गत हो जाते हैं। जीवन जीने में की कलाओं में बहुत सारी बातें हैं। अगर आप इस पूरे, अगर आप गुरुदेव के कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे तो गुरुदेव ने तो जाने कितने वांग्मय लिखा है, आप उन सारे वांग्मयों को देखेंगे, सौ से ज़्यादा, लगभग चार हज़ार छत्तीस सौ से ज़्यादा किताबें गुरुदेव ने लिख दी है और उसके अलग अलग वर्जन प्रकाशित होते होते चार साढ़े चार हज़ार उसमें इनपुट आ चुका है। अगर आप उसको देखेंगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा what is life and how to live your life. Quality life होती है, क्वांटिटी लाइफ होती है। क्वालिटी लाइफ जब आप जीवन जीते हैं तो क्वालिटी लाइफ जो है वो कहीं ना कहीं विवेकानंद ने जिया। थो, थोड़े समय समय यानी पैंतीस या छत्तीस साल चालीस साल की उम्र में उनका देहावसान हो गया, लेकिन क्वालिटी लाइफ जी, है ना। रामकृष्ण परमहंस को देख लीजिए, उनकी लाइफ जो थी वो क्वालिटी लाइफ। अंत कैसा होता है that is important, more important rather than how you are living your current life beyond of all horizons. जो भी आपके आपके व्यक्ति और नैसर्गिक विचार हैं, उन विचारों का समन्वयन समन्वयन करके धीरे धीरे अगर आप आगे बढ़ते हैं और समाधि ना सही कम से कम संयोग तो करने की बात करें, आप अपने कर्म को तो पूरी तरीके से करने की बात करें, फल के जो है फल की अपेक्षा करने के बजाय। तो ये गुरुदेव का बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, आपको एक बार गुरुदेव को जरूर पढ़ना चाहिए। फिर शंकराचार्य जी के विषय में तो आपने सुना ही होगा, शंकराचार्य जी जो थे उन्होंने जो चार मठों की स्थापना की थी और उनके उनके अनुसार जो है वो ब्रह्म ही सत्य है, बाकी जब ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या का कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया है और उनके अनुसार भी योग ब्रह्म को जानने की प्रक्रिया है। ठीक है, तो ये राज्ञ राघव जो है वो भी शिव और शक्ति के मिलन को योग कहते हैं। तो कुल मिला जुला के ये जितनी महत्वपूर्ण परिभाषाएं थी ये आपके नेट में बहुत काम आने वाली हैं और मेरा भरोसा है कि निसंदेह आप जो है इन परिभाषाओं से लाभान्वित होंगे। जो विद्यार्थी इस परिभाषाओं को देख रहे होंगे उनके लिए भी ये लाभकारी होगी, और जो लोग योग की परिभाषाओं को गूगल इत्यादि पे ढूंढते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत हद तक लाभ लाभकारी होने वाली है। बस आज की वीडियो में इतना ही। आदेश दीजिए मुझे। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।